हेलो दोस्तों, मैं Hindu Guru Goyal gardening ideas and tips में आपका बहुत बहुत स्वागत करता हूँ। दोस्तों, ये मेरा strawberry plant है। देखिए, इसमें से और पत्तियाँ निकल रही हैं छोटी छोटी। ये strawberry plant से मैंने बहुत सारे प्लांट्स बनाए हैं दोस्तों। देखिए, इसमें एक फूल भी आया हुआ है, लेकिन हम इस फूल को नहीं रखेंगे दोस्तों, इसको हम पिंच कर देंगे, इस प्लांट को बढ़ने का मौका देंगे। इस वीडियो में आपको मैं दिखाऊंगा कि एक पौधे से मैंने लगभग 20 से 25 पौधे तैयार किए हैं। वो कैसे किए हैं ये मैं आपको पूरा दिखाऊंगा, मेरा पूरा वीडियो देखिए। ये देखिए दोस्तों, मैंने रुद्राक्ष के और बहुत सारे ऐसे पौधे लगाए हुए हैं जो कि बहुत ज़्यादा फ़ायदेमंद होते हैं। तो आइए मैं आपको रुद्राक्ष के पौधों के साथ में स्ट्रॉबेरी के और पौधों को जल्दी से जल्दी बढ़ाने का तरीका बता रहा हूँ, तो मेरा पूरा वीडियो आप देखते रहिए दोस्तों। तो सबसे पहले स्ट्रॉबेरी के पौधे की दोस्तों, ये जो है इसमें फूल जो आते हैं, इसके लिए जो सॉइल लेते हैं हम, ये सॉइल वेल ड्रेनेज सॉइल होनी चाहिए और ऑर्गेनिक खाद जैसे गोबर खाद है, मुर्गी खाद, ये सब मिला करके इसमें डालनी चाहिए। इसको पोटास और नाइट्रोजन की बहुत ज़्यादा ज़रूरत होती है, इसलिए हम ऑर्गेनिक खाद यूज़ करते हैं। और ये बहुत ही सेंसिटिव पौधा होता है, ज़रा से में ये मर जाता है, तो इसकी देखभाल बहुत अच्छे से करनी पड़ती है। तो स्ट्रॉबेरी का जो प्लांट होता है, स्ट्रॉबेरी आपको उगाना है तो मैं आपको बहुत अच्छा तरीका बता रहा हूँ, आप मेरा वीडियो पूरा देखते रहिए। मैंने कई पौधे बनाए इससे। तो देखिए इसके फ्लावर्स भी आ गए हैं इसमें, लेकिन हम इस फ्लावर को अब नहीं रखेंगे, इस फ्लावर को मैं तोड़ दूंगा दोस्तों। आइए देखते हैं इस प्लांट से मैंने कितने सारे प्लांट बनाए हैं। तो देखिए दोस्तों, इससे मैंने ये खूब सारे प्लांट, ये आप देखिए इस जार में, बॉटल्स में और दो अलग-अलग गमलों में लगभग लगभग यानी 20 से 25 प्लांट मैंने बनाए हैं एक प्लांट से। तो आइए देखते हैं कैसे बनाना है, वो तरीका मैं आपको बता रहा हूँ। तो देखिए दोस्तों, ये एक strawberry plant है जो मेरा आ, कुछ बड़ा हो गया है और इसमें से डॉटर प्लांट या रनर्स जो बोलते हैं हम, वो निकल आए हैं, जिससे कि हम नए पौधे और तैयार करेंगे और इस रनर्स की मदद से हम नए-नए पौधे बना सकते हैं। ये टोटल वीडियो दोस्तों मैंने तीन महीने में बनाया है। ये तीन महीने के बाद में अब अक्टूबर जो आ रहा है और नवंबर, दिसंबर, जनवरी, ये चार महीने में मुझे स्ट्रॉबेरी मिलेगी लगभग तीन से चार किलो एक पौधे से। तो देखिए ये रनर्स होते हैं, इसे डॉटर प्लांट भी बोलते हैं।
मदर प्लांट्स ये ऐसे डॉटर प्लांट्स निकलते हैं अलग अलग जिनकी मदद से हम नए पौधे तैयार कर सकते हैं। तो इन पौधों को कैसे तैयार करते हैं वो पूरा वीडियो बना रहा हूँ, आप देखिए। और दोस्तों, मेरा वीडियो पसंद आता है तो मेरा चैनल सब्सक्राइब कीजिए। मैं इसके बाद मैं इसको आपको बॉटल में और पॉट में, जार में लगाने का तरीका भी बता रहा हूँ, तो मेरा पूरा वीडियो देखते रहिए। तो strawberry plant जो है दोस्तों, ठंड में फल आते हैं इसमें, और अब ठंड आ गई है, अक्टूबर आ गया है, तो अब इसमें फल आने वाले हैं। तो आइए हम इनको और ज़्यादा फैला देते हैं, इसका रिज़ल्ट भी आपको मैं दिखाऊंगा। और दोस्तों, एक महीने बाद आपको इसमें फल लगा के आपको वो भी दिखाऊंगा कि फल कैसे लगता है और उसकी केयर कैसे करते हैं। तो देखिए दोस्तों, एक गमला ले लीजिए खाली, और स्ट्रॉबेरी का जो रनर्स है इसे एक जो हेयर पिन रहती है इसकी मदद से दोस्तों इसमें आप लगा दीजिए। इससे इसमें धीरे धीरे 10 से 15 दिन में जड़ें आ जाएंगी और ये खुद फैलना चालू हो जाएगा दोस्तों। तो मेरे पास जितने रनर्स हैं मैं सबको लगा के दिखा रहा हूँ आपको अलग अलग गमलों में। ये रनर्स थोड़ा छोटा है तो मैंने इसे यहीं छोड़ दिया, ये यहीं पे लग जाएगा। ये देखिए इसमें जड़ें आ गई हैं। जो रनर्स लंबे बाहर निकल जाते हैं उनको हम लगाते हैं दूसरे गमलों में, पॉट में। जैसे मैं इसको लगाऊंगा, ऐसे करके मैं चार पांच रनर्स आपको अभी लगा के दिखा रहा हूँ, तो आप ये वीडियो देखते रहिए। मैं और गमले ले लेता हूँ दोस्तों। गमलों में मैंने रिच सॉइल जो है खाद वाली भरी हुई है। बाद में मैं इसमें कोकोपीट ऊपर से डाल दूंगा दोस्तों। इसको भी हेयर पिन की मदद से हम लगा देते हैं। इसमें आप जड़ें अपने आप आ जाती हैं, इसको अंदर लगाने की और ज़रूरत नहीं होती है। बाद में इसमें कोकोपीट या सॉइल हल्की सी भरनी रहती है, पतली पतली। ये मैंने सपोर्ट के लिए इसमें मिट्टी भी लगा दी है ताकि ये सीधा बड़ा हो। इस प्रकार हम रनर्स को लगाते हैं दोस्तों, या डॉटर प्लांट को लगाते हैं। देखिए ये प्लांट मेरा एक प्लांट से मैंने कितने प्लांट किए, स्टार्टिंग में आपको मैंने वो प्लांट दिखाया है। और रनर्स भी आ रहे हैं दोस्तों इसमें। अभी बहुत घना होने वाला है, आपको मैं दिखाऊंगा। ये देखिए मैंने लोटस भी लगाया हुआ है, इलायची भी लगाई हुई है दोस्तों। लोटस प्लांट कितना अच्छा ग्रो कर रहा है। कैडमॉम प्लांट भी मैंने लगाए हैं।
देखिए दोस्तों, अब इसमें रनर्स आ गए हैं और पत्तियाँ बड़ी हो गई हैं। अब इसको मदर को डॉटर से अलग करने का वक्त आ गया है। हम रनर्स को मदर प्लांट से अलग कर देंगे या डॉटर प्लांट को उससे अलग कर देंगे। दोस्तों, इसके बीच में एक जॉइंट रहता है। ये देखिए, जॉइंट के पास से आप काटते जाइए तो ये प्लांट्स पूरे अलग होते जाएंगे। कैंची की मदद से काटिए। कैंची को पहले आप साबुन से अच्छी तरह वॉश कर लीजिए या कोई भी फंगिसाइड ले लीजिए, क्योंकि इसमें फंगल इन्फेक्शन फैलने का बहुत डर होता है। देखिए, मैंने सब गमलों में अलग-अलग जो है ये कितने सारे पौधे मैंने बना लिए हैं। इससे लगभग 20 से 25 पौधे बना लिए हैं दोस्तों। अब मैं सबको अलग-अलग कर रहा हूँ दोस्तों। ये देखिए, ये मैंने अलग कर लिया है और इससे जो रनर्स निकले थे उसे मैंने जार में लगाया है। और जार में कैसे लगाना है उसकी विधि भी मैं आपको बताऊंगा। मैं अभी सभी रनर्स को अलग कर लेता हूँ ताकि जिससे मेरे नए पौधे बन जाएं। अभी देखिए दोस्तों, ये गमला मैंने पूरा अलग कर लिया है। अब मैं जो इसी पॉट के अंदर में कुछ जो छोटे रनर्स थे उनको भी अलग कर लेता हूँ, जो नए पौधे तैयार हो गए। कैंची की मदद से उनको काट दीजिए दोस्तों, या कटर है तो आप कटर की मदद से भी काट सकते हैं, लेकिन उसे इन्फेक्शन से दूर करने के लिए साबुन या उससे बचाइए। देखिए, ये रनर्स को मैंने बॉटल में भी लगाए हुए हैं। कैसे लगाएं वो विधि भी आपको मैं नेक्स्ट वीडियो में बताऊंगा। और ये देखिए, ये जो क्लीनर होता है, बाथरूम क्लीनर या टाइल्स क्लीनर, उससे लगाए हैं।
हेलो दोस्तों, मैं हिंदू गुरु गोयल में आपको बहुत बहुत स्वागत करता हूं।
तो नए पौधे तैयार मैंने इस प्लांट से किए हैं, इसलिए मैं फिर से दोबारा इसको दिखा रहा हूँ कि नए प्लांट मैंने कैसे तैयार किए हैं।
दोस्तों, ये strawberry का प्लांट है, ये देखिए, ये अभी नई पत्तियां इसमें से निकल रही हैं।
और ये जितने भी प्लांट है दोस्तों, ये मैंने पौधे जो हैं बीज से उगाए हैं और बीज से उगाने का जो वीडियो है मैंने अपने चैनल में डाला है, तो आप चाहें तो सब्सक्राइब कर सकते हैं।
तो मैं इसकी फ्रूटिंग, फ्लावरिंग और इसका सबका वीडियो आपको दिखाऊंगा। ये मैंने सीड्स से लगाए थे दोस्तों सितंबर में। strawberry जो फ्रेश strawberry है उसका वीडियो भी मैंने अपने चैनल में डाला है, आप उसे भी देख सकते हैं।
दोस्तों, इसको बड़ा करने के लिए इसके फूल तोड़ने पड़ते हैं, इसके फूल पंच करने पड़ते हैं।
दोस्तों ये है एक प्लांट मैंने ये लगा के रखा है, देखिए
वो कैसे करना है मैं आपको बता देता हूँ। ये मेरे दो अलग से प्लांट हैं, मैं इसमें दिखा रहा हूँ आपको
strawberry का ही है, इसमें भी नई पत्तियाँ आ रही हैं, देखिए।
कि इसको कैसे अलग करेंगे आप। इसमें जब फ्लावर्स आ जाते हैं तो इसे कैसे अलग करते हैं ये मैं आपको पूरा दिखा रहा हूँ।
ये अभी एक महीने में फल देने लग जाएगा दोस्तों, उसका वीडियो भी मैं डालूंगा। इसका फ्लावरिंग का, इसका केयरिंग का, इसका जो आपका खाद डालते हैं इसमें, जो फर्टिलाइजेशन करते हैं, इसका फर्टिलाइज़र डालते हैं, उसके सबके वीडियोस मैं आपसे इसमें डालूंगा।
थोड़ा लंबा वीडियो है, आपका टाइम मैं ले रहा हूँ, लेकिन पूरा देखिए।
तो आप ये strawberry के प्लांट्स देखिए।
strawberry plants जो हैं बहुत अच्छी चीज़ है दोस्तों घर में लगाने के लिए, और घर पे ही strawberry आराम से मिल जाती है और घर पे ही आप इसकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा कम पड़ती है।
मैं आपको एक बहुत अच्छा पौधा दिखा रहा हूँ दोस्तों, जो मैंने लगाया है, जिसमें फ्लावर आ गया है strawberry में, उसको भी आपको दिखा रहा हूँ। देखिए ये मैंने थोड़ा बड़े इसमें लगाया है, ये देखिए एक से इसमें तीन पौधे बन गए हैं।
तो देखिए, ये मेरा पौधा आपको मैंने पहले भी दिखाया है, इसमें से नई पत्तियां आ रही हैं।
ये देखिए इसमें ये छोटा सा भी उग रहा है अलग से।
तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा दोस्तों, आप मुझे बिल्कुल बताइए।
ये strawberry का है, इसमें देखिए फ्लावर आ गया है।
अगर कुछ उसमें आपको जानकारी चाहिए तो मैं आपको बताऊंगा और नए वीडियो आपको बना कर के भी दिखाऊंगा अगर आप कुछ चाहते हैं तो।
ये strawberry का फ्लावर है दोस्तों। ये फ्रूट बनेगा, मैं आपको इसका पूरा वीडियो दिखाऊंगा,
तो आपको मेरा वीडियो कैसा लगा बताइए, मेरा चैनल सब्सक्राइब कर लीजिए।
इसका फ्रूटिंग का पूरा वीडियो मैं आपको दिखाऊंगा। आप मेरा देखते रहिए चैनल। और दोस्तों मेरे garden में क्या क्या है, मैंने ऐसे ही छोटा सा बना के रखा है, उसमें देखिए दोस्तों ये रुद्राक्ष का प्लांट है जो वास्तु के लिए बहुत अच्छा होता है।
नई जानकारियों के साथ में मैं आपके पास अवेलेबल होते रहूँगा। इसमें फर्टिलाइज़र कैसे लगाते हैं वो भी मैं आपको बताऊंगा दोस्तों। तो मेरा वीडियो कैसा लगा ज़रूर बताइए।
कार्तिक के महीने में इसमें पानी डालना बहुत शुभ माना जाता है।
धन्यवाद दोस्तों।
रुद्राक्ष का ये एक और प्लांट है जो मैंने गमले में लगाया है, ऐसे छोटा सा है दोस्तों। तो मेन हमारा टारगेट है strawberry. तो strawberry में जो दोस्तों सॉइल यूज़ करते हैं, रिच सॉइल यूज़ करते हैं, ये बहुत देखिए आसानी से निकल जाती है। और इसमें पानी जो डालते हैं हल्का पानी रहता है, नमी बने रहे ऐसा, और इससे ज़्यादा धूप में नहीं रखना चाहिए। इसमें डेली का सुबह के टाइम पे दो तीन घंटे की धूप और शाम के टाइम दो तीन घंटे की धूप पड़े। इसको ऐसी जगह में रखना चाहिए, ऐसी जगह पे मैनेज करना चाहिए। तो मैं इसके बाद में इसका फ्लावरिंग का वीडियो डाल रहा हूँ। फ्लावरिंग के साथ में जब इसमें फ्रूटिंग होगी तो उसका भी वीडियो डालूंगा। इसके फ्लावर का अच्छे से देख लीजिए, ये strawberry का फ्लावर है, देखिए नीचे से और कली आ रही है इसमें। तो इसमें strawberry फलेगी तो उसका भी वीडियो मैं डालूंगा आपके पास में, तो आप मेरा पूरा देखते रहिए।